परिचय बच्चो, क्या कोई बता सकता है कि यदि हम एक कटोरे में पेट्रोल भरकर एक कमरे में रखतें, तो क्या होगा? पेट्रोल वाश्पित हो जायेगा, सर? सही कहा तुमने बायर पारम परिक्सरोतों तथा परिया वरण पर उनके प्रभाव के संबंध में जानेंगे। उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। उर्जा के पारम परिक्सरोतों को जानना, उर्जा के गैर पारम परिक्सरोतों को जानना, परिया वरण विशक सरोकारों का वरण करना, उर्जा सरोतों की अवधी की व्याख्या करना, उर्जा का एक उत्तम स्रोत आपके देनिक जीवन में सारा दिन आपको धेर सारी उर्जा की आविशक्ता पड़ती है। आपके द्वारा की जाने वाली सभी शारीरिक गतिविधियों के लिए उर्जा की आविशक्ता होती है। साथी यह उर्जा उस स्रोत से प्राप्थ होती है, जो की आपको कोई भी क्रिया कलाप करने है तू वांचित उर्जा देता है। आपको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि उर्जा का कोई भी उत्तम्स्रोत, बड़े परिमाड़ वाला कारेकरणे में सहायक होना चाहिए, सरल्ता से उपलब्द होना चाहिए, सरल्ता पूर्वक भंडारण योगे तथा परिवहन योगे होना चाहिए, सस्ता होना उर्जा के पारंपरिक स्रोत जीवाश्मी इधन जीवाश्मी इधन प्राकृतिक प्रक्रियाओं दोरा उत्पन होते हैं उनमें कारबन की प्रतिशत्ता अत्तिधिक होती है ये उर्जा के आनवी करणिये उस्रोत हैं क्योंकि इन्हें बन्ने में लाखों वर्षि लगते हैं। इस प्रकार के इंधन के भंडार चिंता जनक रूप से घटते जा रहे हैं। जिवाश्मी इंधन निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। कोईला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, भारी कच्चा तेल। उर्जा के पारंपरिक्सरोत तापिये विद्युद संयंत्र एक उद्योग है, जहां वाश्म के द्वारा उर्जा का उद्पादन किया जाता है। यहां पानी को गर्म किया जाता है और फिर उसे वाश्म में परिवर्टित किया जाता है। यहां बारी-बारी से एक वाश्म टर्बाइन को घुमाती है, जो की एक विद्युद जनित्र को संचालित करता है। इसके टर्बाइन से गुजरने के पश्चाथ वाश्प एक संघनित्र में संघनित हो जाती है, तथा जहां ये गर्म की गई थी, वहां पुनर चक्रित हो जाती है. उर्जा के पारम परिक्सरोत जल विद्युत संयंत्र जल विद्युत संयंत्र गिरते जल की उर्जा से विद्युत उत्पादन करते हैं, जल विद्युत संयंत्र उर्जा का नवीकर्णिय स्रोत है, जल विद्युत के निम्नलाप है, जल विद्युत सस्ती होती है, जल विद्युत आपूर्ती और द्योगिक उप्योग के लिए सर कार्बन डायॉकसाइट नहीं बनाती। क्या आप जानते हैं। जलने वाला जीवाश्मू इंधन प्रतिवर्श लगभग 21.3 बिलियन टन यानी 21.3 गीगा टन कार्बन डायॉकसाइट यानी CO2 उस सर्जित करता है। प्राक्रितिक प्रक्रियाएं इसकी केवल आधी मात्रा ही सोख पाती हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, वाता वरणिये कार्बन में प्रतिवर्श 10.6 बिलियन टन की व्रिद्धी हो जाती है। जैव मात्रा यानी बायो मास उर्जा का नविकरनिये सरोत है। तथा उस जैव समगरी से उत्पन होता है, जो की जीवित अधवा कभी जीवित रहे जीवन से व्यद्पन होई होती है। उर्जा के स्रोत के रूप में इसका प्रयोग या तो सीधे ही किया जाता है या दूसरे उर्जा उत्पादों जैसे जैव इंधन आदी में परिवर्तित करके किया जाता है उधारणार्थ, वन अप्षिष्ट जैसे मृत व्रिक्ष, शाखाई, व्रिक्षों के ठूट, प्रांगन कत्रने, लकडी की छिप्टियां एवं शेहरी ठोज अप्षिष्ट आदी जैव मात्रा यानि बायो मास में पादप एवं वेजन्तु उत्पाद भी समिलित हैं जिन्हें तन्तुओं अथ्वा अन्य और दोगिक रसाइनों में परिवर्तित किया जा सकता है पवन उर्जा पवन उर्जा, फार्म, सैक्णों एकल पवन टर्वाइनों पर आधारित होता है, जो की विद्द शक्ती पारगमन संजाल से जुड़े होते हैं। चोटी तटवर्ती पवन सुविधाएं अलक थलक स्थानों को विद्द उपलब्द कराती हैं। और जनुप योगी सुविधाएं देने वाली कमपनिया छोटे घरेलू पवन टर्वाइनों द्वारा उत्पादित अतिरिक्त विद्द की उत्रोततर पुनर खरीद करती हैं। क्या आप चानते हैं? सभी विशाल टर्वाइनों में एक जैसा ही डिजाइन, एक क्षेतिज अक्ष, पवन टर्वाइन, तीन प्लेडों वाले प्रतिवात रोटर के साथ होता है, जो की एक लंबे नरीदार, टावर की चोटी पर एक नसेल से जुड़ा होता है। किसी पवन फार में एकल टर्वाइने एक मध्यम वोल्टिये विद्धुत संग्रह प्रणाली एवं संचार तंत्र से परस पर संबंध होती हैं। एक उपकेंद्र पर यह मध्यम वोल्ट ये विद्धुत धारा उच्छ वोल्ट ये विद्धुत पारेशन प्रणाली से जुड़कर ट्रांसफार्मर की साहता से वोल्टेज में व्रिद्धी कर लेती हैं। उर्जा के वैकल्पिक्स रोत जैसे जैसे हम उन्नति करते गए, हमारी दैनिक जीवन की गतिवितियां भी परिवर्तित होती गई। अब हमारा अधिकांश कारे मशीनों द्वारा होता है। इस कारण हमें उर्जा के वैकल्पिक्स रोत धूनने की आविशक्ता पड़ती है। क्यूंकि हमारे प्रक्रतिक स्रोत हमारी मशीनों के लिए उर्जा उपलब्द कराने के लिए परियाप्त नहीं है। उदारणों में समलित हैं सौर उर्जा, समुद्र से प्राप्त उर्जा, भूतापिय उर्जा, आन्विक उर्जा। सौर उर्जा सौर उर्जा, सौरे के विकृत प्रकाश एवं उसकी उश्मा से प्राप्त होती है। इसका उप्योग मनष्य द्वारा विब्धिन प्राध्दुकिकियों हेटु प्राचीनकाल से किया जाता रहा है। सौर उर्जा का प्रयोग विनिर्मान तथा नगरिये भवनों के लिए किया जाता है। साथ डिग्री सेल्सियस तक के तापमान पर गर्म पानी उपलब्द कराती हैं। घरों में पानी गर्म करनी के लिए आमतोर पर जिन सौर हीट्रों का प्रयोग किया जाता है। वे हैं शुनी, कृत, नली संग्राहक एवं चमकीले समतल प्लेट संग्राहक। गैर चमकीले प्लास्टिक संग्राहक का प्रयोग साधरनता सुमिंग पुलों में किया जाता है। समुद्र से उर्जा, यानि जुआरिये उर्जा, जुआरिये उर्जा जल विद्धुत का एक रूप है, जोकी जुआर की शक्ति को विद्धुत में परिवर्टित करता है, यह उर्जा का एक नवी करनिये सुरोथ है। जुआरिये उर्जा, समुद्र की लहरों से प्राप्त की जाती है। जुआरिये बल, सामईक विभिनता के साथ, चंद्रमा के गृत्विये खिचाओ के कारण उत्पन होता है। यह बल, समुद्र में गती या विद्धुत प्रवह उत्पन करता है। सशक्त आकर्शन के कारण समुद्र में जल स्तर बढ़ जाता है। इससे समुद्र के मध में स्थित जल तटों की ओर बढ़ता है। और जुआर भाटा आ जाता है। यह एक सुनिश्चित घटना है, जो की धर्दी के इर्दगेर्दे स्थित चंद्रमा की कक्षा के एक समुद्र के किसी संक्रे मुखद्वार पर बांध बना कर संचित की जाती है। तब बांध के मुखद्वार पर एक टरवाइन लगा दी जाती है, जो की इस जुआरिये उर्जा को विद्धुत में परिवर्टित करती रहती है। समुद्र से उर्जा, तरंग उर्जा, तरंग उर्जा समुद्री तरंगों से उत्पादित उर्जा है। इस उर्जा का प्रियोग हम उप्योगी कारियों जैसे विद्ध उत्पादन, जल विल्वणन अथवा जलाशयों में जल को पंप करने यादी में कर सकते हैं। तरंगें समुद्र की सतह पर पवन के गुजरने के कारण उत्पन होती हैं। जहां तक तरंगे वायू की गती से धीमी होती हैं, वायू से तरंगों में उर्जा इस्थानांतरित हो जाती है। प्रतिवात और तरंग शिखा के मध्ध का वायू दाब अंतर तथा जल सतह पर वायू का घर्शन दोनों ही जल का अपरूपी दबाव सहते हैं। इससे तरंगें बढ़ती हैं और परिडाम सो रूप तरंग उर्जा के उत्पादर में सहायता मिलती है। समुद्र से उर्जा महा साग्रिये तापिये उर्जा महा साग्रिये तापिये उर्जा अभिक्षा कृत ठंडे गहरे प्रिष्ठ एवं अभिक्षा कृत गर्म उत्ले प्रिष्ठ वाले जल के ताप मानिये अंतर का प्रयोग एक हीट इंजन को चलाने में करती है। और उर्जा का एक उप्योगी रूप मुख्यता विद्ध उत्पादित करती है। बहुत अधिक ताप मानिये अंतर के साथ चलाये जाने पर हीट इंजन अधिक कारिक्षमता एवं शक्ती प्रदान करता है। महा सागरों में प्रिष्ठ तथा गहरे जल का ताप मानिये अंतर उशन कठी बंधिये क्षित्रों में सरवाधिक होता है। जबकि अन्य क्षित्रों में 20-25 डिग्री सेल्सियस के मध्धे रहता है। जब प्रिष्ठ ये जल परियापत रूप से गर्म हो जाता है तब उसे वाशप शील तरल पदार्थ अमोनिया को गर्म करने के लिए प्रियोग में लाया जाता है। क्या आप चानते हैं, धर्ती उपरी वातावरण पर 174 पीटावाट यानी PW सूरे विकिरण ग्रहन करती है, इसका लगभग 30 प्रतिशत वापस अंत्रिक्ष की और परवर्तित हो जाता है, जबकि 6, 70 प्रतिशत बादलों, महसागरों तथा स्थल खंडों द्वारा अफ्शोशित कर लिया जाता है। भूतापिये उर्जा भूतापिये उर्जा एक ऐसी तापिये उर्जा है, जो भूमी के अंदर उत्पन एवं संचित होती है। पिघली चटाने भूपरपटी के गहरे गर्म ख्षित्रों में बनती हैं। ताप धर्दी की कहराई से आसपास की ठंडी चटानों की ओर परिचालित होता है। कुछ चटाने उच्च तापमान एवं उच्च दबाव के कारण पिघलती हैं। इससे चटाने एवं भूपरपटी का जल कभी-कभी तो 370 डिग्री सेल्सियस तक तप्त हो जाता है। भू ताप ये उर्जा का उप्योग गर्म जड़नों एवं अंत्रिक्ष तापन में किया जाता है। नाभिकिये उर्जा नाभिकिये उर्जा ताप एवं विद्ध के उत्पादन के लिए अनवरत नाभिकिये विखंडन का उप्योग करती है। ये उर्जा का 24 रोध है, जोकी कारबन उत्सरजनों को घटाता है। नाभिकिये उर्जा एक प्रक्रिया द्वारा उत्पन होती है, जिसे नाभिकिये विखंडन कहते हैं इस अभिक्रिया में भारी यूरेनियम, प्लूटोनियम अथवा थोरियम के नाभिक पर निम्न उर्जा निूट्रॉन से बाचार कराई जाती है तब ये पर्माणू हलके नाभिकों में विखंडित हो जाता है और विशाल मात्रा में उर्जा मुक्त होती है उधारन के तौर पर यूरेनियम के एक परमाणू का विखंडन कोईले के किसी कारबन परमाणू के देहन से उत्पन्न उर्जा से 100 करोण कुना अधिक उर्जा उत्पन्न करता है परियावरण विश्यक सरोकार उर्जा के किसी भी स्रोत का प्रयोग हमारे आसपास के परियावरण को प्रभावित करता है अताहा किसी भी उर्जा स्रोत के दोहन से पूर्व यह सुनिश्चित कर लिया जाना चाहिए कि इससे ना तो परियावरण संतलन बाधित हो और ना विधी अवहेल ना हो नवी करणिये उर्जा स्रोत अधिक समय तक चलते हैं क्योंकि वे उत्पादन करते रहते हैं जबकि आ नवी करणिये उर्जा स्रोत समाप्थ हो जाते हैं उर्जा के चायन प्रयोक्त हो रही उर्जा के उद्देश्य तथा उर्जा के वास्तविक उप्योग में हमें इमानदार होना चाहिए सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं उर्जा के अच्छे स्रोत का प्रयोक करना लाबकारी है उर्जा के पारम परिक्स्रोतों में जीवाश्म इधन, तापिये विद्दुत संयंत्र तथा जल विद्दुत संयंत्र सम्मिलित हैं उर्जा के पारम परिक्स्रोत, जैव मात्रा यानी बायोमास तथा पवन उर्जा के प्रयोक से संशोधित हुए हैं सौर उर्जा समुद्रों से प्राप्त उर्जा, भूतापिये उर्जा एवं नाविकिये उर्जा सभी उर्जा के वेकल्पिक्स्रोत हैं उर्जा के नवीकर्णिये सुरोत अधिक समय तक बने रहते हैं। हमें उर्जा के चयन प्रयोक्त हो रही उर्जा के उद्देश्य तथा उर्जा के वास्तविक उप्योग में इमानदार होना जाहिए। ताकि हमारे आसपास का परियावरण प्रभावित ना हो।